की पाफ परफेक्स 15 happened याँ पास्तपरफेक्स अच्नियें इसकी पहचान किया हिंदी में जो आपकी परफेक्स की पहचान है वह говоря जैसे आपके sentence के last में क्या आता है ऐसे रहा था रही थी यह आता है तो आपका past perfect continuous tense कहला था लेकिन इसकी condition क्या है इसमें क्या दिया रहता आपको time दिया रहता है जैसे बैद दो गंटे से टीवी देख रहा था मैं चार गंटे से पढ़ा रहा था सुभा से बार इस हो रही थी तो इस तरह कि जो सैनेंस आपके होंगे वह क्या कहला है आपके past perfect continuous tense अब आते हैं helping बर पर helping वर क्या होगी इसकी इसकी एक ही helping बर होती वह आपकी head bean head bean तो आपका head bean का use singular के साथ भी होगा और इसको कोई confusion नहीं है क्योंकि एक ही है head bean तो आई आते हैं direct कहाँ पर simple sentence पर तो सबस्वेले हम फॉर्मुला लेखेंगे formula होता इसका subject plus add bean plus verb का first form plus ing plus object तो इसमें आपको पता ही है कि वही perfect है तो इसलिए perfect की helping लेते हैं head और आपका continuous है इसलिए बर्व की first form को साथ क्या आएगा ing आएगा हाँ तो अब इसका हम sentence बनाते हैं जैसे पहले sentence ही आप देख लीजे कोई साथ उठा लेते हैं जैसे बहे दो गंटे से टीवी देख रहा था बहे दो गंटे से टीवी देख रहा था तो रहा था आ रहा और दो गंटे आ रहा इसलिए एक कौन सा है past perfect continuous tense तो इसका क्यों बहे मतलब he had been watching TV for two hours for क्यों आया क्योंकि आपका period of time हैगा तो he had been watching TV for two hours जैसे हो जाए सुबा से बारिश हो रही थी सुबा से बारिश हो रही थी तो इसका क्या होगा it had been running since morning it had been running since morning तो आया आपको सुझे मैं since क्यों लागा क्योंकि आपका ये point of the time है और period of time में क्या आएगा और फोर आएगा जैसे मैं दो गंटे से पढ़ा रहा था तो इसका क्यों होगा I had been teaching for two hours is a period of time that's why four आया तो it आपको I had been teaching for two hours आया आपको simple sentence समझ में अब आते negative sentence पर तो negative sentence में क्या होगा helping वर्व के बाद not जैसे subject plus head plus not plus been plus वर्व का first form plus ing plus object तब इसमें हम देखते हैं simple जैसे हमने पहला बनाया था बहे दो गंटे से टीवी देख रहा था तो हम इसको negative बनाएंगे बहे दो गंटे से टीवी नहीं देख रहा था तो इसका क्या होगा he had not been watching tv for two hours he had not watching tv for two hours soa se waurish नहीं हो रहे थी soa se waurish नहीं हो रहे थी इसका क्या होगा it had not been running since morning soa se waurish नहीं हो रहे थी it had not running since morning आया आपको समझ में यह आपका निएधिग अलब इंटियर्ट पांटे अलब को किस अपको पता इंटियर बनाएंगे ट्या करेंगे सबसे पहले helping verb को रखेंगे तो क्या होगा आपका head plus subject plus been plus verb का first form plus ing plus object तब जैसे हम कुई question बनाते हैं क्या सुभा से वारिष हो रही थी क्या सुभा से वारिष हो रही थी तो क्या होगा इसका had it been running since morning had it been running since morning क्या बस दो गंटे से टीवी देख रहा था इसका क्या होगा had he had he been watching TV for two hours तो यह आपका interactive sentence हो गया बिल्कुल simple है पूरे sentence simple है वस उनको follow up करना है वस थोड़ा से फॉर्मूले के रूल पर तो आया आपको समझ में तो practice them thanks for watching उनको बिल्कुल